नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और आपकी हथेली का जो यहाँ पे आकार दिखाई दे रहा है ये पूरी तरह से आयताकार है। निश्चित रूप से एक दार्शनिक किस्म का आपका व्यक्तित्व है, एक सकारात्मक दृष्टिकोण रखने वाले व्यक्ति आप हैं, ऐसा आपका स्वभाव है। ये आपकी हथेली का आकार दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर देखा जाए हथेली की रंगत बड़ी खूबसूरत है, सुंदर दिखाई दे रही है। निश्चित ही एक भाग्यशाली व्यक्ति हैं। कहीं ना कहीं भगवान की जो कृपा है, ईश्वर की जो विशेष कृपा रहती है, कहीं ना कहीं आपके जीवन पे बनी रही है और अभी भी बनी हुई दिखाई दे रही है। ये सबसे अच्छी बात है। यहाँ पे एक चीज देखिएगा, आपकी जो हृदय रेखा है इस तरह से आती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। मस्तिष्क की जो रेखा है इस तरह से आ रही है और जीवन की जो लकीर है ये इस तरह से आती हुई यहाँ पे पीछे की ओर जा रही है। आपकी करियर और धन की रेखा, पहले हम जीवन रेखा को देखें, ये इस तरह से आती हुई पीछे जा रही है। करियर और धन की रेखा इस तरह से आती हुई आगे बढ़ रही है। आपकी हथेली में एक पूरी तरह से विकसित, जिसे संपूर्ण कहते हैं, एक अंग्रेजी का एम का अक्षर बन रहा है। आपके शरीर के जो पांच तत्व हैं, पंचभूत हैं, एलिमेंट हैं, और जो आपके शरीर के सातों चक्र हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके ऊपर साक्षात भगवान शंकर की बहुत बड़ी कृपा है। आपकी जो अधिष्ठात्री देवी हैं वो माँ पार्वती हैं, आदिशक्ति पराम्बा। आप जीवन में जितना समर्पण रखेंगे, जीवन में जितना इनके चरण पकड़ लेंगे, जीवन में कहीं ना कहीं आपके अंदर एक ऊर्जा संगठित होगी और जीवन में जो उत्साह है वो उसमें निरंतरता आएगी और जीवन में कहीं ना कहीं दिव्यता की ओर आप बढ़ेंगे। ये स्पष्ट तरीके से इशारा आपकी हथेली कर रही है निश्चित तौर पे। अब आगे अगर हम चलें, इसके साथ साथ अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी जो बृहस्पति की उंगली है यहाँ पे, ये इस तरह से झुकती हुई दिखाई दे रही है और मिडिल फिंगर की तरफ इसका झुकाव है।
धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर हैं और ताउम्र रहने वाली है। कहीं ना कहीं जो परोपकार की भावना है, दूसरों के प्रति उपकार करना, ये ज़्यादा यहाँ पे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं आप परोपकार की भावना में आगे बढ़ रहे हैं। व्यक्तित्व में कहीं ना कहीं एक दयावान व्यक्तित्व उजागर होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो निष्ठुरता है, जो कठोरता है, जो खड़ूसपन है, वो आपसे भागता हुआ दिख रहा है, आपको टच नहीं कर पाएगा और एक दयालुता वाला व्यक्तित्व आपके अंदर हमेशा बना रहेगा। आपके अंदर जो ये समर्पण की चीज है ईश्वर के प्रति, उसका प्रभाव आपके जीवन पर ही नहीं, आपके जो परिवार है ये संस्कार उनमें ऑटोमेटिक तरीके से निखरेगा। ये आपके हथेली की ये उंगली बता रही है। साथ साथ में देखें, आपके कर्म की जो उंगली है एकदम सीधी लंबी है। आपकी जो आध्यात्मिक क्षमता है वो कर्म में भी दिखती है और आने वाले समय में इसका विकास होगा। आपका जो कर्म है वो कहीं ना कहीं धर्म के प्रति ज्यादा दिखाई दे रहा है। माने कभी भी गलत काम नहीं करेंगे, कर्म ऐसे करेंगे जो जीवन में जो है कहीं ना कहीं मोक्षता की ओर ले जाए, दिव्यता की ओर ले जाए, अध्यात्म की तरफ ले जाए, जो एक सुंदर व्यक्तित्व की तरफ आपको मोड़ ले। ऐसे आपके कर्म यहाँ पे निहित दिखाई दे रहे हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे देखेंगे, ये जो उंगली है, सूर्य की उंगली, ये भी पूरी तरह से झुकाव ले रखी है। हाँ, यश पाने की चाह रहेगी, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने की चाह भी जो है बढ़ी हुई दिखाई दे रही है। और जिस पथ पे चल रहे हैं उस पथ पे जिसको हम कहते हैं निरंतर आगे बढ़ने की, फैलाव मिलने की जो सोच है वो भी आपके अंदर दिखाई दे रही है। यहाँ पे दोनों उंगलियाँ बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी है। धन की भी भूख है, यश के साथ साथ धन भी जरूरी है और पैसा और सम्मान जरूरी है और जीवन का लक्ष्य भी है कि केवल धन न आए, उसके साथ साथ सम्मान की प्राप्ति हो। और केवल सम्मान आए धन न आए तो वो सम्मान ज़्यादा दिन तक नहीं टिक सकता है। इसलिए धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए जरूरी है और जीवन का लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। आप इस चीज़ को समझते हैं, इसलिए लक्ष्य भी ये बनाया हुआ यहाँ पे दिख रहा है।
सबसे छोटी उंगली देखें, पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है और आपकी जो है इस उंगली की तरफ कहीं ना कहीं धन कमाने की जो ललक है वो भी बनी रहेगी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा चिपटी हुई है। तो हल्के रूप में वैराग्य की जो भावना है वो भी मन के अंदर डालती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन आपकी जो समझ है, ये जो इसका कोना है ये बढ़ा रहा है, कहाँ पे कैसे बोलना है, अपनी बात को किस प्रकार से रखना है, इसमें बहुत ज़्यादा समझदार होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसमें जो प्रागटता है आपकी वो बढ़ती हुई दिख रही है, इसका लाभ मिलेगा आपको आने वाले समय में। लेकिन थोड़ी सी एक जो है कमी भी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो इस उंगली का झुकाव इस तरफ है, इसका इस तरफ है, इसका इस तरफ है। वर्तमान में सभी उंगलियों का जो झुकाव है यहाँ पे वो शनि की उंगली की तरफ है, मिडिल फिंगर की तरफ। निश्चित ही आगे आने वाले समय में कई बार शनि के कारण दुखी से रहेंगे या सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कभी-कभी कमी बनी रहेगी, चाहे परिस्थिति कुछ भी हो। कई बार दुखी से हो जाएंगे और जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कभी-कभी कमी भी बनी रहेगी। शनि इस रूप में यहाँ पे नेचुरल तरीके से आपके अंदर ये परिणाम देगा, इसके कोई उपाय नहीं है, ये उतना ही फल देगा जिस प्रकार से आप कर्म करेंगे। यहाँ पे अंगूठे की ओर चले, फिर कुछ चीजें और देखें। अंगूठा अगर यहाँ पे देखते हैं तो इस प्रकार से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इच्छा शक्तियां भी ठीक ठाक है, तर्क शक्ति बेहतरीन स्थिति में दिखाई दे रही है और अपने हितों की रक्षा करना भी अच्छी तरह से जानते हैं। यहाँ पे एक चीज देखिएगा, जब हम हाथ देखते हैं, आप अगर यहाँ पे देखें, एक रेखा इस तरह से आपकी निकलती हुई दिखाई दे रही है इस प्रकार से, और ये रेखा कहीं ना कहीं बीच में यहाँ पे टूटी हुई है, मनी खंडित हो रही है, और ये स्वास्थ्य की रेखा है, व्यापार की रेखा है। और उसके साथ साथ आप देखेंगे जो आपका ये चंद्रमा का पर्वत है अधिक बली होता हुआ दिखाई दे रहा है, मानी बैलेंस से थोड़ा ऊपर उठ रहा है। ये क्या बोल रहा है देखिएगा, थोड़ा सा स्वास्थ्य के प्रति आप थोड़ा सावधान रहें। जो मेडिटेशन वगैरह है, योगा है, प्राणायाम है और खाने का जो समय है उसमें थोड़ा परिवर्तन करें।
क्योंकि कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि जो शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य है उस पर प्रभाव पड़ने वाला है, क्योंकि आपका जो रूटीन है या खान पान है उसमें थोड़ा बदलाव की आवश्यकता है। ये स्वास्थ्य के लिए अच्छे संकेत नहीं होते हैं और कहीं ना कहीं व्यक्ति जल्दबाजी में या भावनाओं में आके कोई डिसीजन लेता है तो धन के नुकसान होने की संभावना को भी दिखाता है। और कई बार ये इस चीज़ को भी दिखाता है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें घटित हो जाती हैं कि घर परिवार में भी कलह हो जाती है, तो इसके प्रति थोड़ा सावधान रहे। दूसरा, इसका प्रभाव किस पे पड़ रहा है? आपके चंद्रमा पे पड़ रहा है। निश्चित तौर पे ये अगर प्रभाव डालता है तो मन को गड़बड़ रखेगा, कहीं ना कहीं मानसिक चिंता की ओर आपको ले जा रहा है और कहीं ना कहीं भावुकता की ओर भी आपको ले जा रहा है। थोड़ा इमोशनली परेशान रह सकते हैं या मन खराब सा रह सकता है, मन व्याकुल रह सकता है, भटक सकता है, मन खराब रह सकता है, कार्यों में मन नहीं लग सकता है। इस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। और थोड़ा सा नींद आने में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, इस बात की संभावना को भी दिखा रहा है। क्या करना चाहिए? एक तो भगवान शंकर की नियमित रूप से जो है भक्ति कर लीजिएगा। दूसरा, मैं एक सूर्य क्रिया दे रहा हूँ और एक दिव्य योग क्रिया दे रहा हूँ। बस ये दो क्रियाएं कहीं ना कहीं जहाँ स्वास्थ्य को बेहतरीन करेगी अगर आप सही तरीके से करते हैं, वहीं जो चीज़ें गलत हैं उनको कहीं ना कहीं निकालने की कोशिश भी करेंगे। और एक अच्छी चीज़ आपकी इस रेखा पे दिखाई दे रहा है, ये रेखा बड़ी विलक्षण होती है। ध्यान से देखेंगे तो यहाँ से इस रेखा से दो रेखाएं उभरती हुई दिखाई दे रही है और सूर्य पर्वत पे जाती हुई दिखाई दे रही है। ये विलक्षण प्रतिभा को दिखाता है कि व्यक्ति के अंदर विलक्षण प्रतिभा है। या तो ऐसे व्यक्ति स्पष्ट अगर ये रेखाएं हों बहुत बड़े व्यवसायी बनते हैं। ऐसे व्यक्ति कभी गरीब नहीं होते हैं। भले ही शुरुआती दौर संकट में हो, भले ही व्यक्ति शुरुआती दौर में किसी की नौकरी कर रहा हो, दो चार लोगों के अंडर में एक एक रुपए के लिए तरस रहा हो, लेकिन कहीं ना कहीं जब ये योग बनता है तो व्यक्ति गरीब नहीं होता है। अच्छा खासा व्यवसायी भी ऐसे व्यक्ति बनते हैं और अपने समय आने पे लोगों को रोजगार देने वाले होते हैं। तो ये रेखा कहीं ना कहीं आपको जो है चीज़ों को उन्नत बनाने में जो है मदद करेगी। ये रेखा स्पष्ट तरीके से बता रही है। लेकिन एक चीज़ देखिएगा, जहाँ पे ये रेखाएँ जा रही है, सूर्य का पर्वत वो गड्ढा नुमा बन गया है, पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है। ये स्पष्ट तरीके से कह रहा है थोड़ा रूटीन को बदलना बहुत जरूरी है। कहीं ना कहीं जो है आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण जो शारीरिक स्वास्थ्य है, जो जीवन की वास्तविक खुशहाली है, जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, इन चीज़ों की कहीं ना कहीं चिंता करनी पड़ रही है। ये प्रॉपर तरीके से आपके साथ नहीं है। आप एक विधिवत तरीके से दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें और जब आप दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं तो धीरे-धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और इसका असर आपके जीवन के तमाम आयामों पे निश्चित पड़ेगा। क्या होगा? कहीं ना कहीं आपकी जो शारीरिक सेहत है बेहद अच्छी होगी, आपका जो मानसिक संतुलन है वो परफेक्ट होगा और आपका जीवन है सहजता से चलेगा। और फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा साथ होंगी। पानी का ज़्यादा सेवन करें, चाय कॉफ़ी वगैरह अगर ज़्यादा पीते हो तो इसको कम करिएगा, थोड़ा सा जो है कम करने की कोशिश करिएगा। फास्ट फूड है या शरीर को जो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता हो, तैलीय चीज़ें हो, ज़्यादा मिर्च मसाले वाले चीज़ें हो, ये चीज़ें आप थोड़ा अवॉइड कर लीजिएगा। सतर्कता रखनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो बुध की रेखा है, स्वास्थ्य की रेखा है, और जो चंद्रमा है और जो सूर्य की युक्ति बन रही है, अगर आप थोड़ा भी ध्यान रखते हैं तो चीज़ें मजबूत अवस्था में आएंगी और शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य बेहतर अवस्था में आएगा। अगर आप लापरवाही बरतते हैं तो कहीं ना कहीं ये गंभीर बीमारी में तब्दील हो सकते हैं, इसकी आशंका को ये बताता है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे दूसरी चीज़ देखेंगे तो हथेली का जो ये हिस्सा है, इसमें आप देखेंगे रेखाओं का जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये रेखाओं का जो जाल है ना, ये व्यक्ति के वर्तमान समय को बताता है। इसे अच्छा नहीं माना जाता है। हथेली में कहीं भी कितनी भी अच्छी रेखाएँ हों, अच्छे चिन्ह बन रहे हों, लेकिन जालनुमा जब रेखाएँ बन जाती हैं तो ये नेगेटिव प्रभाव देती हैं और इसका जो प्रभाव है सबसे पहले मन और मस्तिष्क पे पड़ता है। कहीं ना कहीं व्यक्ति मानसिक उलझनों से घिर जाता है, दुविधा उत्पन्न हो जाती है, कन्फ्यूजन की स्थिति आ जाती है और जो निर्णय लेने की क्षमता है वो कमजोर होने बैठ जाती है। व्यक्ति सही से निर्णय नहीं ले पाता है और लेता भी है तो वो निर्णय कहीं ना कहीं गलत साबित हो जाता है। दूसरी बात है, अगर ये रेखाएँ उत्पन्न होने बैठ जाती है तो जीवन में कहीं ना कहीं संघर्ष अपना कदम पसारने बैठ जाता है। तीसरा असर इसका आपके मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य पे पड़ता है। कहीं ना कहीं मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य में विकार आने उत्पन्न हो जाते हैं। चौथा असर इसका आपके आर्थिक क्षेत्र पे पड़ता है। व्यक्ति के पास कितना भी पैसा आ जाए, धन का संचय सही तरीके से व्यक्ति नहीं कर पाता है, धन का प्रबंधन सही तरीके से नहीं कर पाता है और हथेली में पैसा टिकना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। पांचवा असर इसका आपकी सफलता के स्तरों को घटाने का काम करता है। जो आपकी डेवलपमेंट है, जो आपकी प्रोग्रेस है, कहीं ना कहीं वो बाधित होने बैठ जाती है। और एक असर इसका और पड़ता है, आपका जो व्यक्तित्व है, आपकी जो पर्सनैलिटी है, कहीं ना कहीं उसमें ये दाग लगाने की कोशिश करता है। और एक असर इसका ऐसा भी होता है कि जो रिश्ते हैं कहीं ना कहीं वो बन नहीं पाते हैं और बनते भी हैं तो व्यक्ति उसका फायदा नहीं उठा पाता है। इसको कहते हैं नेगेटिव ऊर्जा। और इसका सबसे पहला असर क्या होता है? मन की उलझन, रास्ते का न मिलना, तो जब भी और हल्का संघर्ष का आना, ये इसकी शुरुआती लक्षण होते हैं। क्या करना चाहिए? एक प्राकृतिक क्रिया होती है, वो विधिवत तरीके से व्यक्ति को करनी चाहिए और उसके साथ साथ एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, सूर्य क्रिया, ये क्रियाएँ वैज्ञानिक क्रियाएँ हैं। ये क्रियाएँ प्रैक्टिकल रूप से की जाती हैं और इसका आपके शरीर, मन, चित्त, शरीर के सातों चक्र, पंचभूत पे सीधा सीधा असर पड़ता है।
और कहीं ना कहीं जो है जब इन पे असर पड़ेगा तो इनसे जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो बाहर निकलनी शुरू हो जाएगी। हमारे जो तत्व हैं, वायु तत्व उसको बाहर निकाल लेता है और ऊर्जा तत्व तो उसको जला लेता है। और ऊर्जा तत्व तो फिर क्या करता है, सूर्य क्रिया के द्वारा सूर्य से जो सकारात्मक ऊर्जा है आपके शरीर के अंदर डालता है और जो वायु कुपित रहती है वो वायु कुपितता से बाहर आ जाती है, एक स्मूथ तरीके से चलने बैठ जाती है। और सबसे पहले स्वास्थ्य पे इसका प्रभाव पड़ता है, मानसिक और शारीरिक, और फिर आपके जीवन के तमाम आयामों पे इसका प्रभाव सीधा-सीधा दिखने बैठ जाता है। तो देना मेरा काम है, करना आपका काम है, लेकिन इसके परिणाम इस पे निर्भर करते हैं कि आप किस प्रकार से उस क्रियाओं को वास्तविक रूप में करते हैं। अब चलते हैं आपकी हथेली की अन्य चीज़ों पे। यहाँ पे एक चीज़ दिखाई दे रही है, इसको मिटा देता हूँ। यहाँ पे जो इंडेक्स की फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है, ये है आचार्य बृहस्पति जी का भाग। ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, ये देवताओं के गुरु हैं और इनकी पदवी सबसे बड़ी पदवी है। यहाँ पे देखेंगे ये पूरी तरह से शनि की तरफ झुके हुए दिखाई दे रहे हैं, यहाँ साधारण अवस्था में बैठ गए हैं। और जब ये शनि की तरफ झुक रहे हैं और कहीं ना कहीं आप देखेंगे जो हृदय रेखा है उसको कुछ रेखाएं काट भी रही है। परिवार को लेके कुछ समय तक, लगभग डेढ़ दो साल तक चिंता कोई ना कोई बनी रहेगी और थोड़ा अगर ज़्यादा हो गया तो पारिवारिक समस्याओं से भी जूझना पड़ सकता है। तो थोड़ा सा भगवान सूर्य से प्रार्थना करें कि ये चीज़ें घटित ना हो, बस सूर्य क्रिया से सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। दूसरी बात देखें, वर्तमान में आपका जो बृहस्पति ग्रह है इस पे बहुत अच्छे जो है चिन्ह भी बने हैं। आपके अंदर ऐसी क्षमता है, ऐसा नॉलेज है कि उसकी आप टीचिंग तक दे सकें, लेकिन ये साधारण अवस्था में बैठ गए हैं और वर्तमान में इस अवस्था में ये आपके अंदर भी साधारणता दे रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो नेचुरल इनके गुण हैं उसके कारण हंसमुख स्वभाव तो रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी बहुत डाउन नहीं जाएगा, ठीक ठाक रहेगा, लेकिन यश को प्राप्त करने के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बन जाएगा। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा, ये यहाँ पे बता रहा है।
चले, ये आपकी हृदय की रेखा है, सीधा इस तरह से आ रही है। निश्चित रूप से जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति है। आपकी सोच निरंतर आगे बढ़ने की यहाँ पे हो रही है। आपकी जो इच्छा है ये रेखा बता रही है कि अपने क्षेत्र में, चाहे वो अध्यात्म का क्षेत्र हो, चाहे स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, चाहे और भी कोई क्षेत्र हो, उस क्षेत्र में एक टॉप लेवल तक पहुँचने की आपकी हो रही है। और शनि के प्रभाव के चलते उस आगे बढ़ने के क्रम को बढ़ाने रखने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप तैयार हैं, कोई जुगाड़ लगाना पड़े आप तैयार हैं। इन किन प्रकारेण जो भी आपसे बन जाए आप करेंगे। ये रेखा यहाँ पे बताती हुई नजर आ रही है। मस्तिष्क रेखा इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है। ये बहुत खूबसूरत रेखा है। ये आपकी बुद्धि की परिचायक है, विवेक की परिचायक है। ये बता रही है कि कहीं ना कहीं जातक विवेकवान है और अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएँ बनाते रहते हैं और जिस भी क्षेत्र में काम करते हैं अपने मस्तिष्क का और अपने बुद्धि चातुर्य का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं। ये भी है और क्रिएटिव है, लेकिन कल्पनाशीलता भी बहुत ज़्यादा है, सोचने की शक्ति भी बहुत ज़्यादा है, कल्पना बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, इसकी और भी इशारा कर रहा है। जीवन में कहीं ना कहीं यात्राओं का भी मौका मिला है व्यक्ति को, लेकिन अभी बृहस्पति जी कहीं ना कहीं सामान्य है और ये चंद्रमा की ओर आ रही है, चंद्रमा थोड़ा सा उठ रहा है, तो चिंतातुर स्वभाव भी जो है कहीं ना कहीं ये देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपकी जीवन की रेखा इस तरह से जा रही है। देखिए, जीवन में जो एज की अगर हम बात करें तो तीनों रेखाएँ आपकी बहुत सुंदर हैं, बड़ी हैं। इसका मतलब ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है कि व्यक्ति की जो आयु है वो बहुत सुंदर है, बहुत लंबी है और बहुत बड़ी कोई बीमारी, गंभीर बीमारी अभी इस समय नहीं है और सतर्कता रहेगी तो संकट वाली बीमारी यहाँ पे जीवन रेखा के माध्यम से तो नहीं दिखाई दे रही है और जीवन में कहीं ना कहीं निरंतरता है और एक केयर करने वाला व्यक्तित्व आपका है। परिवार के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। एक रेखा इधर से यूँ आ रही है, यहाँ पे एक मछली का शानदार चिन्ह बन रहा है। ये चिन्ह बता रहा है कि केतु का प्रभाव पड़ रहा है इसमें, कि देखिएगा जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे अध्यात्म के प्रति, वैसे वैसे धर्म के प्रति ज़्यादा रुचि बढ़ने वाली है और कहीं ना कहीं आभास होने बैठ जाएगा। अगर कुछ घटित होने वाला हो, चाहे अच्छा या बुरा, पहले ही आभास हो जाएगा और कहीं ना कहीं धीरे धीरे सपने द्वारा भी आपको चीज़ों का ज्ञान होने बैठ जाएगा। ईश्वर की बहुत बड़ी कृपा है। और यहाँ पे ये देखिए एक रेखा यो जारी है और हृदय रेखा में बहुत सुंदर मिल रही है, तो एक विष्णु का तिलक बना रहा है ये। यदि जीवन में आप अच्छे कार्य करते हैं, अच्छी राह पर चलते हैं, तो हर कार्य में आपको कहीं ना कहीं सफलता मिलेगी, आप सफलता अर्जन करेंगे और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा समाज में खूब लोकप्रियता और कहीं ना कहीं यश की भी प्राप्ति करेंगे, सम्मान की भी प्राप्ति करेंगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से एक आपकी गिनती कहीं ना कहीं रहने वाली है। यहाँ पे देखेंगे करियर और धन की रेखा इस तरह से जा रही है, इसके साथ ये आगे बढ़ रही है। ये बता रहा है कि निश्चित रूप से भाग्य का भी बहुत अच्छा साथ आपको मिलेगा और मस्तिष्क रेखा और ये रेखा मिलके यहाँ पे एक त्रिकोण बना रहा है। धन के मामले में अगर देखा जाए तो नेगेटिव ऊर्जा खत्म होने पे, सूर्य के बलवती होने पे कहीं ना कहीं जो संघर्ष अगर थोड़ा बहुत होगा भी, वो निश्चित रूप से आने वाले समय में खत्म हो जाएगा। इसकी ज़्यादा संभावना दिखाई दे रही है। अंगूठे के नीचे का भाग देखें, ये शुक्र का पर्वत है। कला के लिए है, सौंदर्य के लिए है, सुंदरता के लिए है। इसका पुष्ट और उभरा होना अच्छा होता है। आपकी हथेली में शुक्र का पर्वत सुंदर रूप में उभरा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है। निश्चित तौर पे शुक्र के कारण आपके मुखमंडल पे, आपके शरीर में तेज है, आपके जीवन में तेज है और आपकी जो पर्सनालिटी है, आपका जो व्यक्तित्व है, वो बहुत खूबसूरत है। चाहे मन से हो चाहे तन से हो, शुक्र आपका अच्छा है, ठीक है ना। कहीं ना कहीं अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। और शुक्र इस तरह से बलिष्ठ अवस्था में है कि दस लोगों के बीच में कहीं खड़े होंगे तो अलग से निखरते हुए दिखेंगे और आपका जो प्रभाव है वो अनायास ही लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करेगा। हाँ, आने वाले समय में जब बृहस्पति अच्छे भाव में आ जाते हैं तो परिवार का भी विशेष सहयोग और विशेष सपोर्ट मिलेगा। कहीं ना कहीं अपने क्षेत्र में, चाहे अध्यात्म में ही चले जाएं, कहीं ना कहीं जो है चमक बढ़ेगी, ग्लैमर आपके पास रहेगा, नाम और यश होगा, कहीं ना कहीं चकाचौंध रहेंगे।
लेकिन अभी बृहस्पति थोड़ा खराब है तो कोई ना कोई उलझन, कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी और जो वास्तविक सुख है उसमें कमी भी रहेगी। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, निश्चित ही सफलता मिलेगी। निम्न मंगल बहुत ज्यादा उठा हुआ दिखाई दे रहा है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा ज्यादा रह सकता है, इसका विशेष ध्यान दें। और दूसरी बात, यहाँ पे ध्यान से देखें, एक रेखा यहाँ से निकलकर सीधा बुध की ओर आ रही है और जब इससे कोई रेखा इधर या इधर नहीं जाती है और ये रेखा आती है तो ये सीधा सीधा बता रही है कि लोहे की चीजों से बचें, कहीं ना कहीं खतरा हो सकता है। मानी वाहन वगैरह अगर चलाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान से चलाइएगा, जहाँ तक हो सके अवॉइड कर लीजिएगा कुछ समय तक, या चलाना हो तो थोड़ा सा ध्यान रख के चलाइएगा। दूसरी बात है, वाद विवाद से बचें। अनायास ही जिसका कोई मतलब भी नहीं होता है उस वाद विवाद में आप फंस सकते हैं। थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस, थोड़ा जो, जो है वाद विवाद, इससे थोड़ा बचें। अगर जल्दबाजी में गुस्सा आ जाता हो क्षण भंगुर का, तो इसमें थोड़ा रोक लगाइएगा। दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करिएगा, उसमें मैं मंगल का उपाय दे रहा हूं, क्योंकि आपका जो पराक्रम है वो हाई यहाँ पे करेगा ये, लेकिन उच्च मंगल ठीक है, पराक्रम अच्छा रहेगा, ये मैंने बता दिया है। शनि की अगर बात करें, ग्रह अच्छी स्थिति में बैठा हुआ है, लेकिन उंगली है, अन्य उंगलियां मुड़ रही हैं, तो ऐसे में कई बार दुखी से हो जाएंगे और जीवन में सब कुछ होते हुए भी कभी-कभी खुशियों में कमी रहेगी, इसका हमने बता दिया है। यहाँ पे अगर देखें, ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा उठ गया है, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की जो इच्छा है आपके अंदर तीव्र गति से बनी रहेगी। सेवा भाव भी बहुत अच्छा रहने वाला है और बुढ़ापे के अंत तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा। बाकी हमने सारा हथेली का विश्लेषण कर दिया है। अभी कुछ समय तक थोड़ा संघर्ष है, कोई ना कोई चिंता बनी हुई है, लेकिन आने वाला समय आपका बहुत बेहतरीन स्थिति में दिखाई दे रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेजना हो, आप करने की कोशिश करें, बहुत सुंदर और बहुत अच्छा रहने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।